हेलो एवरिबन कैसे हैं आप मेरी रसोई में आपका स्वागत है तो चलिए आज हम बनाएंगे सेवाई की खीर जो की सर्दियों में हमारे लिए काफी फायदे मंद है और ये एक फटा-फट से बना कर खाई जाने वाली स्वीट डिश है जब भी हमारा कुछ मीठा खाने का मन करें तो हम फटा-फट ये खीर बना कर खा सकते हैं तो चलिए बनाते हैं खीर सबसे पहले खीर बनाने के लिए हमें चाहिए दूद और सेवाई और ये यहाँ पर मैंने एक लिटर दूद ले लिया है और एक कप मैंने सेवाई ली है सेवाई मैंने बाजार से ली है ये पै हम इसमें सेवाइड डालेंगे और सेवाइडालने के बाद हमें 10 मिनट इनको पकाना हैं 10 मिनट पूरी लगती भी नहीं है इस खीर तैयार होने में और 5-7 मिनट हम पहले सेवाइडे और उसके बाद दो मिनट हम चीनी और ये ड्राइ फ्रूट्स डाल कर पकाएंगे यहाँ पर मैंने गोला कदुकस करके ले लिया है और किश्मिश मैंने ली है और बादाम और पिस्ता मैंने काट कर ले लिया है और ये मैंने यहाँ पर आधा कप चीनी ली है और इस खीर में जब हम ड्राइ फ्रूट्स डाल देते हैं तो टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और अगर आपको इलाइची का फ्लेवर पसंद है तो आप यहाँ पर दो इलाइची भी तोड़कर दूद में डाल सकते हैं जिससे और भी ज़्यादा अच्छा खीर में टेस्ट आता है और यहाँ पर मैं चीनी डाल दूँगी खीर हमारी तैयार होने ही वाली है बस और यह सेवाई बहुत जल्दी बन जाती हैं सबसे जल्दी बनने वाली खीर है यह कभी भी हम इसको बना कर खा सकते हैं और इस खीर में एक खासियत यह भी है कि हम सर्दियों में अगर जुखाम हमें हो जाए तो इस तरह की हम खीर बना कर खाएं तो जुखाम बिल्कुल ठीक हो जाता है तो यह खीर हमारी तयार होने वाली है यहाँ पर मैंने ड्राइफ फ्रूट्स और चीनी भी खीर में मिक्स कर दी है और चीनी को घुलने में यहाँ पर दो ही मिनट लगेंगी और हम खीर को यहाँ पर दो मिनट के लिए और पकाएंगे और उवाल पढ़ने के बाद हमारी खीर ये देखिए तैयार हो चुकी है और अब हम सर्विंग डिश में अपनी खीर को सर्व करेंगे और इस तरह से आप खीर बना कर जरूर खाईए और अगर आप आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरह से खीर बना कर जरूर खाईए और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर कीजिए और ये हमारी गर्मा गर्म खीर तैयार है सेवई की खीर हम फटा फट से